अब अब आपको बनाने से पहले मैं आपको बताना साथ हूं नंबर सिस्टेम के बारे में नंबर सिस्टेम आप बच्पन में ही सिखे हो 0123456789 यह हमारा नंबर सिस्टेम कभी अपने बच्पन से यह नहीं बोले होंगे 012789 असा बोले हो नहीं अब हमेशा ऐसे काउंट करते हो 0123456789 इसी ओडर हम मेंटेन करेंगे स्मॉलेस नंबर और ग्रेटिस नंबर जब हम फॉर्म करेंगे उस समय भी रखो यहां पे कुछ डिजिट्स दिया हुआ है 0,9 इससे आपको स्मॉलेस नंबर बनवाना है और ग्रेटिस नंबर भी फॉर्म करने हैं तो स्मॉलेस मतलब छोटा और ग्रेटस मतलब बड़ा यह आप को चांदते ही हो एक्चुली यह 9 है इसको जब मैं ग्रेटिस नंबर पे ले जा रही हूं ग्रेटिस नंबर मैं फॉर्म करूंगी इसी जिजट से तो मैं क्या करूंगी इसी 0 को मैं 9 के बाद रखोंगी देखो 9 के बाद यानि 9 के राइट साइड में जब 0 लिखा तो इसका वैलू बहुत जड़ा बढ़ गया यह हो गया 90 पहले था 9 उसके बाद 90 इसके बाद 505 उसके बाद हो गया 50 तो यहां पर आप स्मॉलेस नंबर भी क्रेट करना सीख रहे हो साथी साथ यह भी आपको ध्यान में रखना है कि कोई भी नंबर से पहले लेफ्ट में अगर यह इसका वैलू नहीं रहेगा कोई भी नंबर 0 से शुरू नहीं होता है अगर 0 से शुरू करेंगे तो इस 0 का कोई वालू नहीं रहेगा और इसी 0 को अगर मैं कोई एक नंबर 1 से लेके 9 तक कि कोई भी एक नंबर के बाद अगर लिखेंगे राइट में तो यह वालू देगा तो इस दो डिजिट से सबसे बरा नंबर जो बनता है वो है 31 ठीक है यह गया 2 जिट नंबर अब आते हैं 3 डिजिट नंबर पे 3 डिजिट नंबर में भी जो मैंने आभी बोला कि कोई भी नंबर 0 से स्टार्ट नहीं होता है तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है पहले वाले एक्जम्पल में ही आप देख सकते हो एक डिजिट 0 है 3 डिजिट से 4,0,1 तो 0 को आपको बीच में या तो लास्ट में रखना है कभी भी आपको 0 को आगे नहीं रखना है अब मैं शुरू करते हूं 4,0,1 से 4,0,1 में आप देख सकते हो सबसे बड़ा चोटा डिजिट 0 है 0 को हम पहले नहीं रखेंगे बीच में रखेंगे तो उससे 0 के बाद तो सबसे बड़ा सबसे चोटा डिजिट है वो है 1 तो सबसे चोटा डिजिट को हम 1 को पहले रखेंगे 0 को रखेंगे बीच में और उसके बाद हम ले जाएंगे सबसे बड़ा जो डिजिट है उसको मैं ले जाओंगी सबसे पहले 1, smaller digit smaller digit है 0 मगर 0 को बीच में रखना है और उसके बाद है 4 नेक्स एक्जाम्पल क्या है 327 में सबसे चोटा कौन है 2 उसके बाद सबसे चोटा कौन है 3 उसके बाद सबसे चोटा कौन है 7 237 237 यह सबसे smallest number है जो कि इस 3 डिजिट से आप create कर सकते हो ठीक है नेक्स्ट हमारा एक्जाम्पल है 8,5,0 इसमें भी एक डिजिट 0 है जिरो से हम स्टार्ट नहीं करेंगे तो जिरो से जिरो के बाद जो सबसे चोटा है वह है 5 जिरो को हम सगिंड में रखेंगे और लास्ट वान है 8 थ्री डिजिट से हैं थ्री डिजिट 500 8 अब मैं greatest number पे जा रही हूँ तो इसमें सबसे बड़ा नमबर है 4 तो 4 को मैंने पहले रखा उसके बाद जो सबसे बड़ा है वह है 1 1 को मैंने दूसरे नमबर पे रखा और लास्ट है 0 400 10 तो यह थ्री डिजिट से सबसे बड़ा नमबर यही create होगा ठीक है उसके बाद आता है अतर हमा second example में question आप यह है 3,2,7 327 से आपको greatest number बनाने हैं तो सबसे पहले आप कौन सा number को लोगे greatest number को greater number को इन तीनों में सबसे बड़ा है जब से greater है उसको लोगे तो इन तीनों में सबसे बड़ा है 7,7 को ले लिया उसके बाद 3,3 उसके बाद 2,2 ठीक है देखो यहां पर मैंने 2,3,7 किया दा 2,2 सबसे चोटा उसके बाद 3 चोटा उसके बाद 7 उसके बाद जब greater number बनाया सबसे बड़ा number को रखा 7 उसके बाद जो बड़ा आते है वो 3 उसके बाद जो बड़ा 2 ठीक है तो smallest number को small से छोड़ शूरू करना है और greatest number को greater से शुरू करना है लाइक ऐसे और इसको यह आपका रहेंगा कैसे आप descending order ascending order में किये थे वैसे ही smallest number को आप देखो कि जो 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 यही और दिजिजिट से सबसे चोटा सबसे उसके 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 चोटा और सबसे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा ठीक है लास्ट वन है 850 यह 3 डिजिट्स है अब मैं smallest number create कर चुक है अब मुझे greatest number create करना है greatest number पे क्या है 850 8 सबसे बड़ा है उसके बाद आता है 5 उसके बाद आता है 0 850 इन 3 डिजिट्स से सबसे greatest number यही create हो सकता है ठीक है अब हमने टू डिजिट्स नंबर और त्री डिजिट्स नंबर से कैसे smallest और greatest number बनाते हैं वह हमने सीख लिया आप हम को से ना है 4 डिजिट्स नंबर ठीक है आपके सलेवस में 4 डिजिट्स नंबर ही है हमें यहां पे 4 डिजिट्स मिला है 1,0,9,2 तो 3 डिजिट्स नंबर पे मैंने आपको पहले बता रख्यों कि जिट्स में smaller है मगर 0 से कोई number हम start नहीं करेंगे तो 0 को हम छोड़ देते हैं 0 के बाद जो सबसे चोटा है वो क्या है 1 तो 1 को हमने पहले रखा और 0 को आपको second number पे रखना है ठीक है 1 के बाद ही आपको 0 लिखना है उसके बाद 1 के बाद सबसे चोटा कौन है 2 2 रखा उसके बाद क्या आता है 9 ठीक है सबसे पहले 1 उसके बाद 0 उसके बाद 2 उसके बाद 9 smallest number create करना है इसमें सबसे छोटे नंबर से हमने start करा next example 2 5 7 1 इन में सबसे चोटा कौन है 1 तो 1 को मैंने पहले रखी हूँ उसके बाद 2 उसके बाद 5 उसके बाद 7 1257 इस इस तर स्मॉलेस नंबर यू कन क्रिएट फॉम दोस जीजे ठीक है next example is 0,8,4,3 इन 8,4,3 में सबसे चोटा कौन है 3 0 को हमें सबसे नंबर पर रखना है उसके बाद आता है 4 उसके बाद आता है 8 तो दिजेट इस 3048 अब हम आते हैं greatest number पे greatest यानि हमें greater number से start करना है first example में greater number is 9 9 को रखे उसके बाद आता है 2 उसके बाद 1 और last 20 is 0 the number is 9200 10 this is the greatest number you can form from those digits next example 2,5,7,1 इन में सबसे greatest number है 7 7 उसके बाद आता है 5 उसके बाद आता है 2 उसके बाद आता है 1 last example subsecretary 8 उसके बाद आता है 4 उसके बाद आता है 3 उसके बाद आता है 3 उसके बाद आता है 3 last one is 0 8430 clear now I'm sending a worksheet to relate this topic you have to watch this video very carefully and complete your worksheet within time if you have any queries you can SMS me or you can call me okay thank you